Hello my dear brothers and sisters, welcome to my YouTube channel the Knowledge Bank. इस वीडियो में हम ख़ास करके कुछ डिफरेंसेस जानने वाले हैं जो कि बहुत अहम है इंग्लिश लैंग्वेज के लिए। We are going to know the differences between see, look and watch. See, look और watch, आप देख सकते हैं see, look, next as well as watch. ये किस तरह के वर्ड्स है, इसका बहुत से लोग समझते सेम मीनिंग है, सेम यूजेज है, बट ऐसा नहीं है। तो यहाँ पे हम ये डिफरेंस जानेंगे कि see को कैसे यूज़ करना है, look को कैसे यूज़ करना है और watch को। First of all see, when an image comes to our eyes, जब एक इमेज हमारे आँखों को दिखाई देती है, क्या यहाँ पे विदाउट इंटेंशन, बिना किसी इंटेंशन के कोई इमेज हमको दिखाई देती है, तब हमको यूज़ करना है see. याद रखिए, बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि see बोलना कि watch बोलना कि क्या बोलना या और कुछ बोलना। तो when an image comes to our eyes without intention, माफ़ी चाहता हूँ मैं यहाँ पे ट्रांसलेट करने में उतना परफेक्ट नहीं हूँ, बट आप कोशिश कीजिए मैं आपको क्या कहना चाह रहा हूँ समझने के लिए। When an image comes to our eyes, अचानक एक इमेज हमको दिखाई देती है जो बिना किसी इंटेंशन के, यानी हम फोकस वहाँ पे नहीं करते कि फ़लानी इमेज हम देख रहे हैं बोल के, बट सडनली एक इमेज दिखाई देती है। जैसे एग्जाम्पल यहाँ पे आप देखेंगे, she open the door, okay, and saw me standing there. She open the door, वो डोर ओपन किए, एक इमेज वो देख रहे हैं विदाउट इंटेंशन, उनका इंटेंशन नहीं था कि बाहर कौन है क्या है। She open the door and saw me standing there, उन्होंने मुझे देखा मैं वहाँ पे ठहरा हुआ था। तो सा इस तरह यूज़ करना है कि an image comes to our eyes without any intention. Next है look. ये भी बहुत से लोग मिसयूज़ करते इसका सही यूज़ नहीं करते बहुत से लोग। So the proper use is very very important. Look to see something with intention. हम इससे पहले देखे थे वर्ड see जो कि पास्ट टेंस में सा बल के यूज़ किया जाता। तो यहाँ पे look किसके लिए, विथ इंटेंशन एंड अटेंशन। हमारा पूरा अटेंशन रहता है यहाँ पे उस चीज़ को देखने का, और साथ ही साथ यहाँ पे हमारा इंटेंशन भी रहता properly. Often used with it, और इसको हम किसके साथ यूज़ करते, इट जो है उसके साथ हम यूज़ करते। बेन लुक्ड एट मेन्यू, तो यहाँ पे आप एग्जाम्पल देखेंगे, Ben looked at menu before ordering his meal. Ben look, okay, look look तो यहाँ पे look हमको यूज़ करना है समथिंग विथ इंटेंशन, कुछ इंटेंशन है हमारा एंड अटेंशन भी है और ये फॉलो कर किया जाता है इट से। नेक्स्ट है watch, वॉचिंग टेलीविज़न बोलते हैं बहुत से लोग। तो यहाँ पे टेलीविज़न एक, एक जिसमें जो पिक्चर है वो मोमेंट वाली रहती है। तो यहाँ पे look इंटेंसली एट समथिंग, किसको इंटेंसली देखना है, often something that is moving, often something that is moving. To watch the plane take off, watch plane take off, क्योंकि प्लेन क्या हो रहा है यहाँ पे मूव हो रहा है। तो यहाँ पे इन चीज़ों का सही यूज़ आपको आइडिया रहना है। See when an image comes to our eyes without intention, look to see something with intention and attention, often used with it. Last one, watch to look intensely at something, often something that is moving. मुझे उम्मीद है कि ये छोटा सा डिफरेंस आपको समझ में आया होगा watch, look and see के बारे में। Have a great day. अल्लाह हाफिज़।